अस्सलामुअलैकुम प्यारे दोस्तों, ये पाकिस्तान की एक खूबसूरत और पढ़ी लिखी लड़की का सच्चा वाकया है जिस पर एक जिन आशिक हो गया था। उस लड़की की सगाई भी हो चुकी थी, लेकिन जब से वो जिन उस पर आशिक हुआ था तब से ही उसने सगाई तोड़ने का ऐलान कर दिया था। पहले पहले तो उसके घर वालों की समझ में कुछ नहीं आया कि उनकी लड़की अचानक बागी क्यों हो गई, हालांकि वो उसकी पसंद का लड़का था। उस लड़की का चेहरा रोज बरोज जर्द होता जा रहा था और उसके खूबसूरत चेहरे पर झुर्रियां पड़ने लगी थीं और उसकी आंखों के गिर्द काले काले निशान पड़ गए थे। वो खोई खोई उदास सी नजर आती थी। उसकी मां को शक हुआ कि शायद ये बीमार है। उसने बेटी से बहुत पूछा, मगर उसने कुछ नहीं बताया। उसकी वालिदा इस हालत की वजह से उस पर नजर रखने लगी। उसने गौर किया कि वो रात का बेचैनी से इंतजार करती है और उसके सोने के हालात बदल रहे हैं। वो लड़की पहले कमरे से बाहर घर में बाकी लोगों के साथ सोती थी। पहले उसे अकेले सोते हुए बहुत डर लगता था, लेकिन अब वो बाहर सोने से घबराती थी और कमरे के अंदर अकेली ही सोती थी। उस कमरे के पीछे एक पुराना बड़ा कमरे जैसा स्टोर था। एक रात रोज की तरह जब वो लड़की कमरे में थी और बाहर मौजूद सब लोग सो रहे थे, तो उसकी मां कमरे के दरवाजे के साथ जाकर बैठ गई और कान लगाकर अंदर के हालात का जायजा लेने लगी। जब रात आधी से ज्यादा गुजर गई तो उसे महसूस हुआ कि अंदर का माहौल बदला हुआ है और कोई निहायत भारी भरकम आवाज वाला शख्स दबी दबी जुबान में बोल रहा है और उसके साथ ही उसकी बेटी की भी धीमी धीमी आवाज आ रही थी। उसकी मां के रोंगटे खड़े हो गए। वो खामोश होकर दरवाजे के पास बैठी रही। वो परेशान थी कि अंदर कोई मर्द उसकी बेटी के साथ मौजूद है, लेकिन वो सोच रही थी कि ये कौन हो सकता है और अंदर कैसे पहुंच सकता है, क्योंकि कमरे और स्टोर में एक ही दरवाजा था जो कि अंदर से खुलता था और बाहर से कोई भी शख्स कमरे में नहीं जा सकता था। तो फिर ये कौन हो सकता है? उसने सोचा कि हो सकता है मेरी बेटी किसी मर्द के चक्कर में फंस गई हो और अब वो शख्स नजर बचाकर रात को कमरे में घुस गया हो। वो एक समझदार औरत थी। उसने बेटी को जलील करने और शोर मचाने की बजाय इंतजार करना बेहतर समझा और अपनी बेटी की आवारगी पर खामोशी से आंसू बहाती रही, लेकिन बाहर कोई न निकला। सारी रात उसके कानों में उस मर्द और उसकी बेटी की आवाजें घूमती रही। पूरी रात गुजर गई मगर दरवाजा नहीं खुला।
अलबत्ता फज्र के वक्त उसने महसूस किया कि किसी ने निहायत एहतियात के साथ दरवाजे की कुंडी खोल दी है और फिर बिस्तर पर जाकर लेट गई। सुबह हुई तो वो औरत अंदर दाखिल हुई। उसने पूरा कमरा और स्टोर छान मारा, मगर अंदर कोई मर्द दिखाई नहीं दिया। उसने एक नजर अपनी बेटी पर डाली। वो अपने बिस्तर पर बेसुध पड़ी थी। उसके बाल बिखरे हुए थे और उसके चेहरे के आसार से रात की अय्याशी महसूस हो रही थी। उसने बेटी को हिला डुलाकर उठाया तो उसने ख्वाबीदा हालत में आंखें खोली। मां उसकी सुर्ख सुर्ख आंखें देखकर डर गई। बेटी भरी हुई आवाज में बोली, जा मां सो जा और मुझे भी सोने दे। मां किसी मर्द की आवाज सुनकर और उसकी हालत देखकर समझ ही गई थी। वह खामोशी के साथ बाहर निकल गई। दोपहर के वक्त वो उठी तो उसकी हालत अब पहले से सही थी। मां ने बड़ी राजदारी से उसे पूछा कि उसकी ये हालत ऐसी क्यों हो रही है, लेकिन उसने कुछ नहीं बताया। उसकी मां ने महसूस किया कि उसकी बेटी बहुत कमजोर हो गई है। उस दिन मां ने उसके बिना धुले कपड़े देखे तो उसे उनसे अजीब सी बू आई। उसने कई रातें लगातार बेटी की जासूसी की, मगर कहीं कुछ ना हुआ। लेकिन एक दिन फिर कमरे का माहौल गर्म था। उस रात उसने बेटी को बड़ी साफ साफ आवाज में किसी से शिकायत भरे लहजे में बात करते हुए सुना। वो कह रही थी कि तुम 2 रातों से कहां थे, तुम्हें मालूम नहीं कि मैंने ये 2 रातें कितनी मुश्किल से गुजारी है। किसी ने भारी भरकम मर्दाना आवाज में कहा कि मैं अपने घर वालों से मिलने चला गया था और ये देखो, मैं तुम्हारे लिए हीरे की अंगूठी लाया हूं, इसे पहनकर देखो, तुम कितनी खूबसूरत लगोगी। उसकी बेटी अंगूठी पकड़कर बोली, वाकई बहुत खूबसूरत है, बिल्कुल तुम्हारी आंखों की तरह चमक है इसमें। वो बड़े प्यार भरे अंदाज में बोला, नहीं, ये चमक तुम्हारी खूबसूरती के आगे फीकी पड़ जाती है। तुम वो हीरा हो जिसकी तलाश में मैं बरसों भटकता फिरा हूं। उसकी बेटी बनावटी अंदाज में बोली, चल झूठे, तुम जिन लोग बड़े ही झूठे दगाबाज होते हो, बिल्कुल हमारे मर्दों की तरह औरतों को फंसा लेते हो। उसके बाद उसकी बेटी और उस शख्स ने क्या कहा वो औरत सुनने की ताब ना ला सकी। उस पर यह राज खुल चुका था कि वो मर्द दर हकीकत एक जिन है जो उसकी बेटी से मजे लेकर उसकी जिंदगी बर्बाद कर रहा है। वो एक पाकबाज औरत थी, अल्लाह और कुरान पर पूरा यकीन रखती थी। उसने जल्दी से चारों कुल और आयतुल कुर्सी पढ़ी और कमरे पर फूंक मार दी। जवाब में अंदर से वो जिन इस कदर अजियतनाक अंदाज में चीखा कि पूरा कमरा उसकी दहशत से थरथरा गया और सहन में सोए मर्द औरतें सभी जाग गए। जिन ने बड़ी गलीज गाली दी और चीख कर लड़की से बोला, तेरी मां ने ये अच्छा नहीं किया, मैं उसे मार डालूंगा।
ये कहकर वो गायब हो गया और उसी लम्हा वो लड़की दनदनाती हुई बाहर आई और अपनी मां का गिरेबान पकड़कर चिल्लाई, तूने ये क्या किया? उसे क्यों तड़पाया है? बताओ, वरना मैं तुझे मार डालूंगी। घर के मर्दों ने फौरन लड़की को काबू किया, मगर उसमें जिन्नात कुव्वत दाखिल हो चुकी थी। उसकी मां बदहवास और खौफज़दा होकर बेहोश हो गई थी। उसे कतई तवक्को नहीं थी कि उसके दम करने का नतीजा इतना खौफनाक हो सकता है। सारी सूरतें हाल घर वालों पर खुल गई थी। उस औरत ने जिन और बेटी के ताल्लुक के बारे में किसी को नहीं बताया, अलबत्ता ये जरूर कहा कि वो इसे खराब कर रहा है। पूरा घर मोहल्ले के मौलवी साहब और पीरों फकीरों की तरफ भागा। इस दौरान रोजाना घर में आयते करीमा पढ़ा जाने लगा। इसका फायदा यह हुआ कि जितने रोज आयते करीमा पढ़ा जाता रहा, वो जिन दोबारा नहीं आया, मगर उनकी बेटी की हालत बहुत खराब हो गई थी। वो कुछ ही दिनों में सूख कर कांटा हो गई थी। उसका चेहरा स्याह पड़ गया था और उसके लिए चलना फिरना भी मुश्किल हो गया था। और ऊपर से मुख्तलिफ आमिल और पीर फकीरों ने उसे तावीज़ पिला पिलाकर पागल कर दिया था। फिर एक दिन उसकी मां शहर के एक बहुत बड़े और मशहूर आमिल के पास गई और उसे सारी दास्तान सुनाई। और फिर अगले रोज वो उस आमिल के कहने पर अपनी बेटी को साथ लेकर गई। उस लड़की की हालत अब इंतहाई बदतर हो चुकी थी। उस आमिल ने लड़की से सवाल जवाब किए तो वो कहने लगी कि आप जो मर्जी कर ले, मैं उससे ताल्लुक खत्म नहीं करूंगी, क्योंकि अब मैं उसके बगैर नहीं रह सकती। हम दोनों ने शादी कर ली है, वो अब मेरा शौहर है। ये कहकर वो बेकरारी से उठकर खड़ी हो गई। उसकी मां परेशान होकर उस आमिल का मुंह ताकने लगी। आमिल ने उस लड़की को समझाया कि तुम एक पढ़ी लिखी लड़की हो, इसलिए मेरी बात जल्दी समझ जाओगी। इधर आराम से बैठ जाओ और मेरी बात गौर से सुनो। वो बेदिली से बैठ गई। इस दौरान उस आमिल ने एक अमल पढ़कर उसके गिर्द हिसार कायम कर दिया और कहा कि तुम इस दायरे से बाहर नहीं निकलो। फिर आमिल ने उस लड़की को समझाया कि तुम कहती हो कि तुमने उस हरामजादे जिनसे शादी कर ली है और अब तुम दोनों रातों को एक दूसरे से मिलते हो, मगर मेरी बात याद रखो, इस्लाम में किसी औरत को किसी जिन के साथ शादी करने की इजाजत नहीं है। तुम गुनाह कर रही हो, वो तुम्हें बर्बाद कर रहा है। वो शैतान है, वो शैतान आग से बना है और तुम मिट्टी से। तुम कभी गर्म कोयले को कागज पर रखकर देखो, उसे धीरे धीरे जला डालेगा और यही हाल तुम्हारे साथ हो रहा है। वह सटपटाकर बोली, नहीं, वो आग नहीं है। उस आमिल ने कहा, नहीं मेरी बेटी, वो आग ही है।
मगर तुम्हें इसका इल्म नहीं है। मगर लड़की ने उस आमिल की बात नहीं मानी और अपनी उंगली में पहनी हुई अंगूठी को सहलाने लगी। अंगूठी पर नजर पड़ते ही वो आमिल चौंक गया और उसकी मां से पूछा कि क्या ये अंगूठी इसके मंगेतर ने दी है? मां के बोलने से पहले वो लड़की बोली, वो गरीब मिस्कीन मुझे चांदी की अंगूठी तो लाकर दे नहीं सका, तो भला ये हीरे की अंगूठी कहां से खरीद पाता? ये तो मेरी जान मेरे शौहर ने दी है। वो आमिल समझ गया कि उस जिन ने लड़की को पूरी तरह से अपने काबू में किया हुआ है। उस आमिल ने कहा कि क्या मैं ये अंगूठी देख सकता हूं, क्योंकि मुझे लगता है कि ये असली हीरे की नहीं है। वो आमिल अंगूठी के जरिए उस जिन तक पहुंचना चाहता था, क्योंकि जिन्नात की ये कमजोरी होती है कि जब वो कोई चीज किसी इंसान को तोहफे में देते हैं तो उसमें उनकी मानूस खुशबू शामिल हो जाती है। इस तरह उन्हें ये एहसास रहता है कि वो अपने महबूब के साथ साथ रहते हैं। उस आमिल ने बड़ी मुश्किल से वो अंगूठी उस लड़की से हासिल की और उस पर दम करके अपने पास रख लिया। वो लड़की सटपटाई और अंगूठी लेने के लिए उस आमिल पर झपटी, मगर आमिल ने उसे वापस हिसार में बंद कर दिया और फिर धुनी सुलगाकर और पानी पर दम करके उस पर छींटे मारे। और उसके बाद आमिल ने उस लड़की को ज्यादा मोहलत नहीं दी और उसने अंगूठी को सुलगती हुई धुनी के अंदर फेंक दिया। तो कुछ ही देर बाद वो जिन आग बगुला होकर हाजिर हो गया। लड़की की हालत बिगड़ गई थी। उसका पीला चेहरा सुर्ख हो गया और आंखें खून उगलने लगीं। उसकी आंखों में जिन का असली चेहरा नजर आने लगा। उस आमिल ने हस्बे रिवायत उस जिन से उसका नाम पूछना चाहा तो वो जख्मी दरिंदे की तरह दहाड़ कर बोला, मैं नाम नहीं बताऊंगा। फिर आमिल ने पूछा कि तुम कहां के रहने वाले हो? इस पर वो आमिल को धमकी देकर बोला, मैं जहां भी रहता हूं तुम्हें इससे क्या, और याद रखो, अगर तुमने कोई अमल पढ़ा तो मैं इस लड़की को भी मार डालूंगा और तुम्हें भी, और साथ में इस बुढ़िया को भी मार डालूंगा। लड़की की मां सहम कर दीवार से लग गई। वो आमिल दमशुदा पानी छिड़क कर जिनसे मुखातब हुआ, बस एक मौका दे रहा हूं, लड़की की जान छोड़ दो और चले जाओ। मैं जान गया हूं कि तुम इस शहर के रहने वाले नहीं हो। तुम्हारा रंग और बू इस बात को जाहिर करती है कि तुम्हारा ताल्लुक इस शहर से नहीं है। मैं शहर के जिन्नात को भी पहचान लेता हूं। जवाब में वो जिन आमिल को घूरने लगा। आमिल ने उस जिन को ज्यादा मौका नहीं दिया और उसे बंद करने का वजीफा पढ़ने लगा और जिन्नात को बंद करने वाला अमल पढ़कर उसे बोतल के कैद कर लिया। वो बहुत चिल्लाया, धमकियां देता रहा, अकड़ दिखाता रहा, लेकिन उस आमिल ने उसे बेबस कर दिया। वो एक सरकश जिन होने के बावजूद जल्द ही काबू में आ गया। उस जिन की उम्र अभी सिर्फ 60 साल की थी और वो ताजा ताजा बालिग हुआ था।
इसलिए वो उस आमिल के आगे ज्यादा देर तक ना ठहर सका। आमिल ने उस जिन को लड़की के अंदर से बाहर निकाला और धुनी तेज करके उसे धुएं के अंदर कैद कर दिया। अब वो अपनी असली शक्ल में मुर्दा छिपकली की तरह धुएं में बैठा हुआ था। लड़की की मां तो उस जिन की सिर्फ आवाज सुन सकती थी, वो उसे देख नहीं सकती थी, और वो लड़की बेहोश होकर हिसार के अंदर ही गिर गई थी। उसकी मां उसकी तरफ बढ़ी तो उस आमिल ने उसकी मां को रोक दिया और उसके बाद वो पूरे जलाल के साथ उस जिन से मुखातिब हुआ। हाँ, अब बताओ कि तुम कौन हो? वो जिन हाथ जोड़कर बोला, आपको यीशु मसीह का वास्ता, आपको अपने रसूल का वास्ता, मुझे छोड़ दें। उस आमिल ने जवाब दिया कि मैं तुम्हें नहीं छोड़ सकता, क्योंकि तुम बद किरदार और काफिर हो। तुमने एक मुसलमान लड़की को तबाह किया है, मैं तुम्हें मार डालूंगा। वो जिन कहने लगा कि मैं एक ईसाई हूं और सखर से आया हूं, जहां मैं गोरा कब्रिस्तान में अपने अजीजों से मिलने आया था। वो कई सालों से यहां पर रह रहे हैं। एक दिन मैंने इस लड़की को इसके मंगेतर के साथ पहाड़ी पर देखा। ये दोनों दुनिया वालों से छुपकर एक दूसरे के साथ इश्क लड़ा रहे थे। तब से मैं इस लड़की के चक्कर लग में गया। मुझे इसकी खूबसूरती बड़ी अच्छी लगती थी। मेरे दोस्त ने मुझे समझाया भी था कि इस लड़की को खराब मत करो, लेकिन मैं बहक गया था। आमिल ने उस काफिर जिन को पकड़कर एकदम शुदा कील उसकी पीठ में ठोंक दी। वो जिन एक दहशतनाक चीख मारकर बोला, हाय मैं मर गया, तुमने मुझे अपाहिज कर दिया है। फिर उस आमिल ने धुनी को तेज किया और उस जिन का काम तमाम कर दिया। उसके बाद तकरीबन आधे घंटे तक वह अपने अमलियात में मसरूफ रहने के बाद उस लड़की को होश में ले आया और उसे दमशुदा पानी और तावीज़ दिया। उस जिन के ताल्लुक बनाने के तशदूद ने उस लड़की को कई बीमारियों में मुब्तला कर दिया था। उस आमिल ने उसकी मां को समझाया कि इसे ठीक होने में कम से कम 3 महीने लग जाएंगे, इसका खून साफ करना पड़ेगा, क्योंकि उस जिन ने इसके अंदर अपनी गलाज़त और नजासत दाखिल कर दी है। इसका मुस्तकिल रूहानी इलाज किया जाएगा। वो उस आमिल की बात समझ गई और तकरीबन 3 माह के इलाज के बाद वो मुर्दा चेहरे वाली लड़की पहले की तरह हरी भरी हो गई और कुछ अरसे बाद उसकी शादी भी हो गई और वो हंसी खुशी जिंदगी गुजारने लगी। इस वाक्य से हमारी समझ में आया कि जब कोई लड़का और लड़की गलत ख्वाहिश में पड़ जाते हैं तो जिन्नात ऐसी लड़कियों के ऊपर मुसल्लत हो जाते हैं और फिर उनसे अपनी ख्वाहिश पूरी करते हैं। अल्लाह ताला हम सबको गलत कामों से बचने की तौफीक नसीब फरमाए, नेक अमल की तौफीक नसीब फरमाए। दोस्तों, वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन का बटन भी दबाएं। शुक्रिया।